तो दोस्तों आज बात करते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में धरने को लेकर। सबसे बड़ी बात दोस्तों मैं आपको बता दे रहा हूँ, Government Job Alert इस धरने का सपोर्ट करता है और आपसे रिक्वेस्ट भी करता है कि इस धरने में जितना हो सके आप अपना सपोर्ट कीजिए। तथा ये जो वीडियो भाई का वायरल हो रहा है, ठीक है, इसको पूरा सपोर्ट कीजिए। जहां तक आप यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी ग्रुप में, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जहां भी आप जुड़े हैं, चाहे टेलीग्राम ग्रुप में, इस वीडियो को जरूर वायरल कीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपका रिजल्ट, वह वैकेंसी, वह जितनी भर्तियां फंसी हुई हैं उस पर डिपेंड करता है। यदि आप इस बार थोड़ी भी लापरवाही किए तो आपको भारी पड़ सकता है, दो से चार महीने और चाहे साल भर भी भारी पड़ सकता है, जितने भी यूपी ट्रिपल एस सी में रुकी हुई भर्तियों को लेकर। क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी में यूपी सरकार के खिलाफ अब अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के खिलाफ बहुत भयानक धरना होने वाला है दो मार्च को, जिस पर टोटल यूपी के जितने भी यूट्यूबर इसका सपोर्ट कर रहे हैं। तो मैं भी मैं भी आपको बता दे रहा हूँ, मैं भी सपोर्ट कर रहा हूँ इस धरने का आप, क्योंकि मैं यूपी ट्रिपल एस सी की पूरी जानकारी देता हूं, इसलिए मैं सोचा कि मैं भी आपके लिए एक वीडियो बना दूं। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिएगा, उसके बाद आप कमेंट कीजिएगा तथा जहां तक हो सके शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, वीडियो में चलते हैं सीधे।
सभी युवा साथियों को नमस्कार निवेदित करता हूं। आज मैं आप सभी के समक्ष उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के खिलाफ होने वाले महाधरने के संबंध में सूचित करने आया हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, दो मार्च दो हज़ार बीस को आयोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पिकअप भवन लखनऊ पर एक महाधरना का आयोजन किया जाना है। और मैं आप सभी युवा साथियों से निवेदन करता हूं, आग्रह करता हूं कि आप सभी साथी दो मार्च दो हज़ार बीस को आयोग पिकअप भवन लखनऊ पहुंचे और इस महाधरने को सफल बनाएं। हम सभी ये जानते हैं कि यह आयोग कितना सुस्त और लापरवाह हो चुका है। सभी प्रतियोगी छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का काम कर रहा है। पौने तीन वर्षों में एक भी नियुक्ति नहीं कर सका है ये आयोग। दो हज़ार सोलह से चार चार वर्ष व्यतीत हो गए हैं, लेकिन सोचिए चार चार साल वर्ष व्यतीत हो जाने के बाद भी भर्ती पूर्ण नहीं हो सकी है। मुझे लगता है कि युवाओं के साथ खिलवाड़ है, उनके भविष्य को अंधकार में ले जाना है और इसलिए हम सभी को एक साथ इस बार हुंकार लगाना होगा ताकि आयोग के बाहरी कानों तक ये आवाज पहुंच सके। आप सभी ने देखा, विधान परिषद में चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हम दो लाख इक्यासी हजार भर्ती पूर्ण करा चुके हैं और हम सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग एक भी भर्ती पूर्ण कर सका है। इसलिए हम सभी को आवाज उठाकर एक हुंकार भरना होगा ताकि ये सदन में भी ये बात गूंजे और सरकार तक ये बात पहुंचे कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इन तीन वर्षों में बिल्कुल विफल रहा है। और इसके लिए हम सभी को एकत्रित होना, हम सभी को एकजुट होना बहुत ही जरूरी है। हम सभी ने देखा है कि अलग अलग भर्तियों के लोग अलग अलग धरना प्रदर्शन करते रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज न तो आयोग तक पहुंची है न तो सरकार तक पहुंची है, क्योंकि संख्या कम होती थी। लेकिन इस बार इसलिए ये ऐसा हम लोग एक हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि सभी भर्तियों के जो भी अभ्यर्थी हैं, चाहे वो ग्राम पंचायत अधिकारी दो हज़ार अठारह के अभ्यर्थी हों, चाहे वो जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार सोलह के अभ्यर्थी हों, या लोअर टू दो हज़ार सोलह या लोअर टू दो हज़ार उन्नीस, चाहे जिस भी भर्ती के अभ्यर्थी हों, अगर उनका भर्ती प्रक्रिया लंबित है, भर्ती प्रक्रिया आयोग के लापरवाही व सुस्ती की वजह से रुकी हुई है, तो आप सभी से आग्रह करता हूं कि आप सभी अपने हक के लिए आयोग पहुंचे व अपनी आवाज उठाएं, क्योंकि अगर हम अब आवाज नहीं उठाएंगे तो फिर हमें पांच साल कुछ नहीं मिलेगा और हमारी एक भी भर्ती पूर्ण हो सकेगी। इसलिए मैं फिर से एक बार सभी साथियों से निवेदन करता हूं, आग्रह करता हूं कि दो मार्च दो हज़ार बीस को होने वाले इस महाधरने के साक्षी बने एवं इसमें सहयोग करें। सभी का सहयोग बहुत अनिवार्य है। हम सभी को थोड़ा थोड़ा सहयोग करना होगा, हम सभी को अपनी ऊर्जा थोड़ी थोड़ी लगानी होगी और हम सभी की समन्वय समन्वित रूप से प्रयास ही हमें नियुक्ति दिला सकेगा। इसलिए फिर से मैं अपील करता हूं सभी युवा साथियों को कि दो मार्च दो हज़ार बीस को आयोग पिकअप भवन लखनऊ पहुंचे एवं इस महाधरने को सफल बनाएं। जय हिंद साथियों।